2024 के लोकसभा चुनाव में क्या Mamata Banerjee और Arvind Kejriwal की रणनीति होगी कामयाब? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी को हराने में कामयाब होगा INDIA ALLIANCE? पीएम पद के लिए अपना नाम सुनकर असहज हुए खड़गे, सोनिया राहुल की तरफ देख किया इशारा। इंडिया की बैठक की मुख्य बातें। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने मंगलवार को इंडिया गठबंधन की बैठक में अचानक विपक्ष के प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रस्तावित करके सबको चौंका दिया। उन्होंने सुझाव दिया कि मल्लिकार्जुन खड़गे प्रधानमंत्री पद के लिए एक दलित चेहरा हो सकते हैं। आपको बता दें कि इससे पहले Mamata Banerjee और केजरीवाल की सोमवार को मुलाकात हुई थी। मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम का प्रस्ताव देते हुए दोनों ही मुख्यमंत्रियों ने दलील दी कि विपक्षी गठबंधन को एक संयोजक की आवश्यकता हो सकती है, क्योंकि 28 दलों के साथ समन्वय करने की जरूरत पड़ेगी। Mamata Banerjee की दलील का समर्थन करते हुए दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने बैठक में कहा कि मल्लिकार्जुन खड़गे को संयोजक नियुक्त करने के अलावा गठबंधन की तरफ से प्रधानमंत्री पद के लिए पसंद भी घोषित किया जाना चाहिए। Mamata Banerjee के साथ उन्होंने कहा, मैंने कुछ शोध किया है और विश्वास के साथ कह सकता हूं कि दलित चेहरे के साथ चुनाव में उतरने से बड़ा फायदा होगा। हमारे पास प्रधानमंत्री के रूप में कोई दलित नहीं है और इससे हमें मदद मिलेगी, खासकर कर्नाटक में। मल्लिकार्जुन खड़गे के पक्ष में प्रस्ताव सामने आने के बाद कांग्रेस अध्यक्ष के लिए अजीब सी स्थिति पैदा हो गई। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, सबसे पहली बात हमें भाजपा को हराने पर ध्यान केंद्रित करना होगा। प्रधानमंत्री चुनने का मुद्दा चुनाव के बाद तय किया जाना चाहिए। उन्होंने पार्टी प्रमुखों सोनिया गांधी और राहुल गांधी को देखते हुए यह भी कहा कि उन्होंने कभी भी कोई पद हासिल करने के लिए अपनी जातिगत पृष्ठभूमि का इस्तेमाल नहीं किया है। आपको बता दें कि 28 विपक्षी दलों की INDIA ALLIANCE की चौथी बैठक ऐसे दिन हुई जिस दिन मौजूदा शीतकालीन सत्र के दौरान उनचास और सांसदों को निलंबित कर दिया गया। इससे अब तक निलंबित सांसदों की कुल संख्या 141 के पार पहुंच चुकी है। देश के प्रमुख विपक्षी नेताओं के बीच करीब तीन घंटे चली बैठक के बाद कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा, हम लड़ेंगे, मैदान में जाएंगे। एक ट्वीट में उन्होंने कहा, ये लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाने जैसा है, सदन की मर्यादा पर गहरी ठेस है। INDIA ALLIANCE की बैठक में अखिलेश यादव, डी राजा, शरद पवार, Arvind Kejriwal, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, लालू प्रसाद यादव जैसे विपक्ष के नेता शामिल थे। करीब तीन महीनों के लंबे फासले के बाद ये बैठक ऐसे वक्त में हो रही है जब संसदीय चुनाव बेहद नजदीक है और प्रमुख विपक्षी दल कांग्रेस तीन बड़े राज्य भाजपा से सीधे मुकाबले में हार चुकी है। अब देखना होगा कि आगे INDIA ALLIANCE का क्या प्लान होता है 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए। धन्यवाद दोस्तों।